लो फ्रेंड्स कैसे हैं सब लोग मैं उविश इंडियन इवरिवर में आज आपका फिर से स्वागत करते हैं अभी मैं हूँ कलकत्ता के इंटरनाशनल एरपोर्ट पे गेट नमबर फाइब पे और मैं आज जा रहा हूँ दुबई और इस ब्लॉग में आपको मैं बताने वाल हूँ कि कोबिट के टाइम पे दुबई में कैसे ट्रावल करना है क्या क्या रिक्वाइर्मेंट है अभी सुब के बज रहे हैं तो मैं एक बज़े करीबन आ गया था मेरी फ्लाइट है आट बज़े की तो जल्दी आने का कारण ही है कि मेरो को ना एक पीसिया टेस्ट तो जो फोटी आवर्स पहले करना वो तो मैंने सिटी में कर लिया था उसका रिपोर्ट भी मेरा पहले है यही सोचके में जल्दी आ गया था लेकिन गेट अभी बंद है गेट खूलेगा तीन बज़े के बाद तो ठंडा है तो इन लोगों ने अच्छा इंतिजाम किया है कि अंदर चार नमर गेट से अंदर जाके आप आराम से बैठ सकते हैं तो चलिए वहां जाके बाहर फिर से जाके चेक करता हूं कि इंटरनेशनल का खूला की नहीं खूला काफी दर तो अंदर बैठा था ठंड काफी है अच्छा है कि अंदर बैठने का इंतिजाम था चले देखते हैं लोग तो लाइन में खड़े हो गए हैं फाइनल काफी जहत तो जहत करने के बाद बैठ देखते हैं आते हैं स्लिस एक पारकोड वसको स्कैन करें और यहां पार कोड्याल Catholic फॉर संब ड़ें और सुप्रेंग और वह दको हैं से यहां नमबर के आपको प्रिंट करकर गए ह्याया है और सितिंग हो राए और एक ठीट पाद रिपंड निलेघा ऑ mor reconstruct हुम रिपोर्ट भी आ गया रैपिट का नेगिटीव है और एक बात आप इदर आएं तो इंडियन करेंसी जरूर लेकर आएं कई लोगों के पास नहीं थे बड़े दिक्कत हो गए इन लोगों को तो यह भी ध्यान रहें तब जा रहा हूं बोर्टिंग करने के लिए करने हैं और आपके पास वीजा हो तो आपको दुबभई में वीजा होना राइबल मिलता है यह बात आपको पता होगा तो मैं उसी का यूज करने वाला हूं लेकिन उसके लिए एक यह है कि आप जब भी बोर्टिंग करने आएंगे आपका जो वीजा का कॉपी है ना कि लोग दुबई भेजते हैं तो दुबई से अप्रूबल आएगा तब मेरे को बोर्डिंग पास देंगे और से अल्रेडी बैक का टैग और सारा कुछी लोगों ने प्रिंट करके मेरे को दे दिया है तो बोर रहें कि थुड़ा सा सर वेट कर लीजे 10-15 मिंट में तो ओके टूब हो गया चेकिंग मेंग सारा हो गया अब बैटके विए बस बेट कर रहे हैं फ्लाइट पर बोड करनी के लिए वाइनली बोर्डिंग कर रहा है थाएन थाइक्ट वावयू थाईट्स दी अब बाक ऑबर सेक्ट आप जाएट ने थाट आगाया है एम्रेज की फ्लाइट्स तो क्या कहने सबसमें बेहतरी आपने देखा कि अभी कुछ दिर पहले योग उने फोटो पीचा मेरा मेरा इने जो जा रहे हो उसका सब कर फीच रहे तो उसका कुछ इंटरिजल्ड कुछ इस तरह का आया है कर दो कर दो करने के लिए लांड होते ही पहला काम होगा कोविक टेस्ट हो गया एक मिनिट का काम था फ्री ओप कोस्ट और चोबिस घंटे के अंदर इस तीसरा बार कोविक टेस्ट बहुत ही इजी प्रोसेस था है लांड किया इस यह टेस्ट हो गया और इम्रिकेशन के पहले आएंगे तिक मरहबा का ओपीस से यहां से वीजा ओन आराइवर लेंगे और इम्रिकेशन करेंगे और चलते बनेंगे इतना इसाही था पाच मेंट का काम था कि आदा घंडा भी नहीं हुआ अमनों को कोविड टेस्ट भी हो गया वीजा भी ले लिया इम्रिकेशन भी कर लिया अब बस यह लगे जानी वाली है उसका ही वेट कर रहे है बहुत फास्ट और इजी प्रोसेस था अब फिलाल तो मैं एरपोर्ट से बहार आए हो तो मैं पता किया कि यहां से कैसे मैं होटल जा सकता हूं सब लोग बोले होटल ही होलीडे इन यही बाजू में है लेकिन डोट तो क्रॉस नहीं कर सकते हैं तो सब लोग ने बोल रहे हैं कि हाँ सटल बस आती है होटल की हर 15 मि बैदा देखता हूँ धी आती तачी बात है ने तो उबर लें मुलता है गर करके यहां से निकलते हैं जल्दी निल्डी में अच्छा है है पर खीउर के आप सर्थ Ern exting Hope बता कर लें तो आपको काफ अच्छा होगा आपको उबार और ये कार के पैसे बच जाएंगे जैता मेरा इधर होटल का बस आ गया है ये बोल रहे हैं कि 10-15 मिट में पहुच जाऊंगा इसे बेतर क्या ही चाहिए तो 10-15 मिट बेटी कर लेते हैं उबर से भी जाएंगा तो 10- क्रॉस करके हैं लेकिन क्रॉस करने के लिए बूरा लंबा ड़न लेकर आना है अ झाल झाल